जो वो डारू पिये लाए वो यह अक्सीडन वो चाहे इसमें तो माता क्या करें? माता का करें, सही बात है माता का मंदिर बात में आएगा यह भी दर्शन करते हैं इरिया है यही पे माता चुड़ेल का मंदिर है और इसी मंदिर पर जो है कि तमाम भक्त गड़ाते हैं और माक से असरबाद मांगते हैं कुछ ने कुछ अपनी मन्नतों को पूरा करने के लिए और माक यह मंदिर पर भी में ले चलूँगा आपको दिखा देना कि इस तरह से है ना माता जी को जो है कि यहां पर इस तरह की साड़ी चुंदड़ी लोग चड़ाते हैं और तमाम मन्नत भी जो होता है उनकी पूरी होती है बहुत सारा जो है कि आप देख रहे हैं इस तरह से मा को लोग अरपण किया है चुंदड़ी यही इनका यहां पूजा पाट के तरीका है मा को साड़ी चुंदड़ी अरपण किया जाता है और तमाम ख्वाइशों के लेके लोग आते हैं और मा से मा के दर पे माथा टेकते हैं और असिरबाद मांगते है कि सादी नहीं होती है जो जिसका बच्चा नहीं होता है बिलकुल वो यहां आते मन्नत लेके जाते उतका काम हो जाता है फिर वो मन्नत करवा में आती है आये चलते हैं सिधे मा के मंदिर के तरब ये हामा का मंदिर जिसमें मा भी रजमान है, मा की ज्योति जल रही है और मा को चड़े जता है आप में किंगन, सिंडो, चोडी यहां पर मात्र साड़ी मा को साड़ी चड़ाया गया है और दूर दूर तक आप जहां जहां नजट डालेंगे हर एक पेंड पर जो है कि मा के साड़ी अरपण किया गया जहां जहां मा का छाया जाता है जहां जहां उन्हीं कृपा है वहां वहां तक जो है कि लोग मा को साड़ी अरपण किये है आईए मां का मंदिर है बहुत प्यारा सा चोटा सा और आप भी जो है कि मां का दर्शन करके श्रिवाद लेजिए ये मां का हवन कुंड है यहाँ जो लोग मां से मनत मांगते और मनते पुरी राती है तो यहाँ पर वो लोग हवन पूजा पाड़ करते हैं और मा को परसंद करने कोशिश करते हैं तो आईए मिलते हैं जो कि यहाँ के बाबा है पुजारी महराज मां के सेवा में लगे रहते हैं इनके देख रेक में हाँ मा का सेवा होता है तो बाबा मा की बारे में कुछ बताईए ना यह नव लग साड़ी माता गी जिए बराबार यह जो मंता पुरी होती है तो साड़ी शीरा चवाना सब उसको चड़ाय में आता है बराबर इसका प्यार ले ने में आता नहीं इसका पहले शीरा हां थोचो जी का गी का बनाने का पावए इतना बनाव इतना तो मेरी इंमत परमौन, फिर साड़ी संगार, चवाना, बिक्तोल और थोड़ा दारू चाहिए, वो जो मन्नत आपकी पुरी हो जाए बाद में करने का, पहले नहीं करने का, पहले नहीं करने का, रहिवार को दिन पप्लिक बहुत आती है, अच्छा अच्छा, ओ, हर रो जो अजवारी भी ज जाती है, उसी दिन इसका सदावत होता है, बिलकुल, कड़ी खिचरी बनती है, केरे जो परार में करती है, संगवाले बहुत निकलते है, बढ़ाबर, बढ़ाबर, तो वो साड़ी जो आई, उसको बेजने की नए, किसी को देने की नहीं, बढ़ाबर, वो माता जी बोलती ह स्दि और माँंत्थ राएवार आपके वार्या, मोग्रवार अमें वात्यून सबंग नियुक्त MIN बनेलता हुए,Á तो साडी को आप भेच नहीं सकतें या को साड़ी भेचने का रहा ही माथ में बनेले साडी की करें राएवार इसा का रहा ही प्रसी भेच है वार्वार मंगलवार गुरुवार यह तीन दिना मा का दर्शन आप लो करते हैं और उनको पुझापड यहां पर होता है आपका नाम क्या बबाबा लीला बभाई रबाडी यह नि बाबा का नाम है और मा का उत्पति काईसे हुआ इनका मा की उत्पति ऐसा हुआ यह जनाओ वाल तो वह टर में उत्र पडता है मेरे को मालूम ता यह जगह पर कुछ कुछ को ुरह अटमात्या रख वर झेल बिल्गुल यह मेरे मेरे को मालूम पड़ गया बरावर फिर मैंने गाम्वालों को बला भई यह करजो तो ओ आ celui क्षोदिल हो यह ने चलो बिछा दो तो सब अच्छा हो जाएगा चलो आप तुम बोलो तो हम बिठा सकते तो मैंने अग्या रेंटा रखके माता जी का ठापन किया एक साड़ी दिया सिरा, चवाना, बिस्टोर, दारू, सब चड़ागे माता जी को बिठाई फिर दूसरे दिन एक साड़ी आई तिसरे दिन पांचोनेक साड़ी आई बड़ माता जी ने पहले थी मेरे को बोला था कि मेरे साड़ी बेचने की नहीं गम्म इतनी होए मेरे को मालूम नहीं था कि ये साड़ी इतनी होगी मैंने बोल दिया माता जी तेरा बचन में मैं बंदा था हूँ तेरी साड़ी हम लोग बेचेंगे नहीं, तो वो साड़ी तो अभी हम गिन सकते ही नहीं, ना कितना नहीं हो गई, देखो 3-4-4 किलोमेटर सुरी साड़ी है, वो गाव नैनपूर और संसुली दोनों की बीच में माता बैठी है, बराबर, इस तरह से दोस्तों जो है ना कि मा क कुद पत्ती होई, और अब उस तरह जो घटना होती जम नहीं होता है, वो बंद हो गई, अभी नहीं होती है, लेकिन जो मरने वाला है, वो तो दारू बारू पिके, जो मरता है तो अभी तक तो नहीं आसा हुआ है, पर जो दारू पिये ला है, वो यह अक्सीडन होता है, इसमें तो माता क्या करें? पर जो वह क्याहिन होता था वह अभी नहीं होता है वह बंद हो गया यह इस तरह कि मा का कृपान है यहां पर हो गया अमदाबाद से पबलिक आती है, बंबई से आती है, बहुत बहुत उसकी मननते हर लंडन, हर अमेरिका, कनेडा, सब जगाए उसकी मननत चलती है बहुत अच्छा लगा आज मिलके बाबा से भी मुझे कि इस तरह का यहां सक्ती है और जो कि अब आप एहां के किसी तरह के अन होनी नहीं होतें दोर्टों यह मा का सक्ती है, उनकी क्रिपा है भक्तों पर और जिन की सेवा दीन पर दीन बाबा करते रते हैं आप कभी विदर गुजर बुजरिये तो प्लीज आप मा का अश्रिबाद लेजिए मा के साथ साथ बाबा का अश्रिबाद लेजिए और अपने मनत को पूरा किजिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में और देखेंगे और कुछ भी तब तक के लिए हमें दीजिया जात नमस्ते पराम जै माता दी